हमारे यूट्यूब चैनल ग्रह गोचर में आपका स्वागत है इस चैनल के माध्यम से हम सनातन धर्म और संस्क्रीत से जुड़ी महत्वपूर्ण जानकारियां आप तक महुचाते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और महत्वपूर्ण जानकारियों का आनंद उठाइए काशी पंचांग के अनुसार आज दिनांग 23 जुलाई 2024 दिन मंगलवार है शक समबत 1946 विक्रम समबत 2080 आज श्रावन मास के एकरश्किपक्ष की द्विती आती थी दिन में 12 बच कर 26 मिनट तक रहेगी उसके बाद रिती आती थी रहेगी अकसत्र धनिष्ठा रात में 11 बच कर 26 मिनट तक है उसके बाद शत्य भी खानक सत्र है सूर्य उदय पांच बच कर 20 मिनट पर होगा जबकि सूर्य आस्थ 6 बच कर 40 मिनट पर होगा अज रात 11 बच कर 20 मिनट के बाद भद्रा है भद्रा के दोरान कई शुबकारिय नहीं किये जाते हैं अज रात 11 बच कर 20 मिनट तक रक्त वस्त्र प्रवाल रत्म धारन और गजकृत्ति के लिए महुरत है अज रात 12 बच कर 40 मिनट के बाद पंचक शुरू हो रहा है वैदिक जोतिश में पांच नक्षत्रों के विशेश मिल से बनने वाले योग को पंचक कहा जाता है ये नक्षत्र धनिष्ठा, शत्विखा, उर्वाभाद्रपद, उत्तराभाद्रपद और रेवती होते हैं पुरानों में बताया गया है कि सावन महीने के मंगलवार को देवी पार्वती की पूजा और व्रत करना चाहिए िस से हर तरह की परिशानिया खत्म होती है और सुख संब्रद्य बढ़ती है इस गावरनन्स कंद पुराण और विश्व धरमुत्तर पुराण में किया गया है इस दिन देवी पारवती की पूजा करके स्वरणा गौर्य व्रत किया जाता है जिसे दामपत्य सुख बढ़ता है और परिशानिया दूर होती है इस दिन देवी दुरगा और हनुमान जी की उपासक भी व्रत और पिशेश पूजा करते है पुराणों की मताबिक ऐसा करने से देवी दुरगा और हनुमान जी की विशेश कर्पा मिलती है इनकी पूजा करने से कर्द नहीं होता और रुके हुए काम भी पूरे हो जाती है आज मंगलवार है और मंगलवार के दिन उतरदिशा की यात्रा नहीं करने चाहिए मंगलवार को घर से निकलने से पहले गुड़ खाना चाहिए तो ये थाज का पंचांग धर्मा और संस्क्रीत से जुड़ी महत्तो पुर्ण जानकारियों के लिए देखते रहिए हमारा यूटूब चैनल ग्रह गोचर